Hi eleventh, welcome to Easy Way Commerce Classes. मैं हूं tabita और आज के इस वीडियो में गाइस हम लोग Mean Deviation का टॉपिक सीखेंगे जो कि हमारे चैप्टर डिस्पर्जन से है। तो Mean Deviation बेसिकली हम लोग डेविएशन लेते हैं एवरेज से या फिर मीडियन से, यानी कि Mean Deviation को सॉल्व करने के दो मेथड हैं, एक तो मीन से सॉल्व किया जाता है और एक मीडियन से। तो जो भी हमारा डेविएशन आता है उसका हम समेशन लेके नंबर ऑफ आइटम से डिवाइड कर देते हैं, तो उसे Mean Deviation कहा जाता है। तो आज हम individual series को सॉल्व करना सीखेंगे। तो सबसे पहला स्टेप जो इसमें रहता है, या तो आप मीन निकालोगे अगर क्वेश्चन में बोला है, या फिर आप मीडियन निकालोगे। तो जो भी क्वेश्चन में बोला है आपको वो चीज़ सबसे पहले फाइंड आउट करनी है। वो बोलेंगे Mean Deviation फ्रॉम मीन या फिर Mean Deviation फ्रॉम मीडियन, ठीक है। तो आज हम मीन से सॉल्व करते हैं। सेम वे में मीडियन से भी किया जाता है। मीडियन की रिक्वायरमेंट सबसे पहले क्या होती है गाइस, अपनी सीरीज को आपको अरेंज करना होता है। तो मीडियन करते वक्त बस इस चीज़ का ध्यान रखना है। मीन हम नॉर्मली निकाल लेते हैं। मीन निकालने का individual series में क्या फॉर्मूला है, समेशन x डिवाइडेड बाय n। तो यहाँ पर हम मीन मतलब x का ऑलरेडी टोटल कर रखा है ताकि थोड़ा टाइम सेव हो जाए। तो x का टोटल है गाइस 441। तो आपने अपनी individual series का सबसे पहले टोटल करना है जो कि आ गया 441 डिवाइडेड बाय n, यानी कि नंबर ऑफ आइटम्स। तो यहाँ पर जो हमारे आइटम्स है टोटल 9 है। तो फर्स्ट स्टेप आपका हो जाएगा मीन निकालने का। मीन कितना आ रहा है गाइस इसमें, नाइन फोर सा थर्टी सिक्स, थर्टी सिक्स देन एट और वन, नाइन नाइन सा एटी वन, ठीक है। तो 49 हमारा मीन आ रहा है। अब हमें डेविएशन निकालना होता है जो कि मॉड्यूलस में होता है, यानी कि ये दो साइन इसमें होते हैं। इसका मतलब क्या होता है गाइस कि आपका जो भी आंसर प्लस में होगा माइनस में होगा हम उसे पॉजिटिव लिखेंगे। तो ये कैसे निकलता है, x माइनस मीन करके। तो यानी कि 40 में से हमें क्या माइनस करना है, अपना मीन माइनस करते जाना है। तो 40 में से 49 गए तो आंसर वैसे माइनस नाइन होना चाहिए, बट मॉड्यूलस लगाने से वो पॉजिटिव हो जाएगा। तो इस चीज़ का ध्यान रखना है। 42 माइनस 49 7, then 4, then 2, then 1, 2 and, uh, ये आ गया आपका 5, देन ये आया 6, 6, ये आया 8, ठीक है। इस तरीके से आपको डेविएशन का फिर टोटल करना है। तो डेविएशन का एक बार टोटल कर लेते हैं कितना आता है। ये आ गया आपका 16, 16 प्लस 4 20, 25, देन 5 30, 30, देन 40, 44।
अब आपको सिंपल सा फॉर्मूला लगाना है Mean Deviation का, जो कि क्या होता है, समेशन डी अपॉन एन। तो हमारा ये आया 44 डिवाइडेड बाय एन, यानी कि नंबर ऑफ आइटम्स। तो नंबर ऑफ आइटम्स कितनी आ रही है हमारी, 9 आ रही थी। तो यहाँ पर हम लोग Mean Deviation निकालेंगे, तो नाइन फोर ज़ा थर्टी सिक्स, ठीक है। अब पॉइंट में आएगा हमारा आंसर 809, एट ज़ा सेवेंटी टू, तो 4.8 आपका Mean Deviation आ जाएगा। तो आसान था सॉल्व करना Mean Deviation, सिर्फ दो स्टेप में हो जाएगा। सबसे पहले आपको मीन फाइंड आउट करना है, अगर मीन बोला है, अगर मीडियन बोला होता गाइस तो आप मीडियन का फॉर्मूला लगाते हैं N plus one divided by two एथ आइटम, तो nine plus one fifth item के थ्रू आपका आ जाता, तो 1 2 3 4 5, उस केस में आपका मीडियन आता 50, तो आप यहाँ 49 की जगह 50 लेते हैं और पूरा क्वेश्चन सेम एग्जैक्ट सॉल्व होगा। अब हमें एक चीज़ और इसमें कई बार बोली जाती है, कोफिशिएंट ऑफ Mean Deviation. इसका फॉर्मूला क्या होता है गाइस, तो जो भी हमारा Mean Deviation आता है डिवाइडेड बाय हमारा जो एक्चुअल मीन होता है। तो अब अगर हम लोग इसको करें तो Mean Deviation हमारा कितना आया 4.8, और मीन कितना आया था हमारा, मीन आया था हमारा 49। तो अगर मैं इसको इससे डिवाइड करूं तो ये कितना आएगा, देखो अगर मैं इस 10 को अभी पॉइंट हटा के साइड में रख लेती हूँ, वन बाई टेन, ठीक है, ये पॉइंट लगाने में काम आएगा हमारे। तो 48 तो 49 से नहीं जा सकता, ठीक है, तो हमने 0 पॉइंट लगा दिया। अब ये हो गया 480, तो ये जाएगा 0.9 पर। अब ऑलरेडी हमारे पास 10 था नीचे, तो आंसर आएगा 0.09 अप्रॉक्स, ठीक है, क्योंकि पॉइंट में होता रहेगा, तो 0.09 हमारा आंसर होगा। तो सॉल्व करना आसान है, कोफिशिएंट का फॉर्मूला आपको याद रखना है, जो भी आपका Mean Deviation आएगा उसको मीन से डिवाइड करना है, दैट्स इट। और इस तरीके से आप बहुत आसानी से इस चीज़ को सॉल्व कर सकते हो। नेक्स्ट वीडियो में हम डिस्क्रीट को सॉल्व करेंगे।